hi friends, सवाल ये नहीं कि Passive वॉइस कैसे बदलना जाता है, सवाल ये है कि हम Passive वॉइस क्यों पढ़ते हैं। मेरे आप एक सेंटेंस को जरा सा ध्यान से सुनिएगा। अगर मैं आपसे कहूँ कि नाव चलती है पानी में, यानी कि पानी में नाव चलती है, तो ये कैसा सेंटेंस हुआ? ये हुआ एक्टिव सेंटेंस। बट याद रखिएगा, कभी भी नाव खुद से नहीं चलती, उसको क्या किया जाता है? चलाया जाता है। ऐसे ही जितनी भी फसल हम बोते हैं, तो बोला जाता है ना कि गेहूँ उगता है, तो गेहूँ नहीं उगता है, उसको हमने क्या किया है? उगाया है। तो इस तरह से जो सेंटेंस हमारे मिल रहे हैं, जैसे आप देख रहे होगे कि नाव चलती है, नाव चलती नहीं है, उसको चलाया जाता है। तो जब कोई भी काम किसी अदर पर्सन के थ्रू किया जाता है, बट वो पर्सन के इंपॉर्टेंस ज़्यादा नहीं होती है, ध्यान से समझना, जब कोई भी काम किसी अदर पर्सन के थ्रू किया जाता है लेकिन वो पर्सन की इंपॉर्टेंस ज़्यादा नहीं होती है, तो ऐसी कंडीशंस में हम Passive वॉइस का यूज करते हैं। आखिर क्यों हमें पढ़ना है Passive वॉइस? उसका सबसे बड़ा और सबसे आसान सा रीजन यही है कि Passive वॉइस पढ़ने का मतलब होता है कि जो भी चीज़ें, जो भी चीज़ें किसी दूसरे के थ्रू की जाती हों, जैसे आप कहते हो कि फसल कटती नहीं है, फसल को काटना पड़ता है, तो काटना किसके द्वारा होगा? किसी और के द्वारा होगा। तो ऐसे सेंटेंसेस को पढ़ने के लिए हमें Passive वॉइस की जरूरत पड़ती है और वो Passive वॉइस हम आज सीखेंगे। अब उसमें हम क्या-क्या सीखते हैं, देखो Passive वॉइस पढ़ने के लिए सबसे पहली चीज आपको जरूरत पड़ती है कि आपको टेंस पूरा का पूरा आना चाहिए, जो कि मैं आपको फिनिश कर चुका हूं। एंड याद रखिएगा, टेंस अगर आपको आएगा तो Passive वॉइस बहुत ईजिली हम पढ़ लेंगे, जो कि आप Passive वॉइस में जानते हो। अब इस टेंस के थ्रू मैं आपको बता देता हूं कि टेंस जो होते हैं वो आपके टोटल के टोटल 12 टेंसों में से केवल, ध्यान से समझना, 12 टेंसों में से केवल कितने टेंस को बनती है, तो 12 में से केवल 4 टेंस की Passive वॉइस नहीं बनती है, जिसमें मैं आपको बताता हूं। ये चीजें मैं क्यों बना रहा हूं, क्योंकि अगर एग्जाम में इन टेंसों की Passive वॉइस बनाने के लिए दे दे तो आप तुरंत वहां लिख सकते हो कि इसकी Passive वॉइस नहीं बनती है, या ऑप्शनल में अगर चीजें दिया होगा तो नन ऑफ दीज लगा के आओगे। तो पहली चीज तो किसी भी टेंस के, यानी कि चाहे प्रेजेंट हो, चाहे प्रेजेंट हो, ठीक है, चाहे प्रेजेंट हो, चाहे आपका पास्ट हो, चाहे फ्यूचर हो, किसी भी टेंस के परफेक्ट कंटिन्यूअस की, किसकी, परफेक्ट कंटिन्यूअस की जो वॉइस होती है वो नहीं बनती है, यानी Passive वॉइस जो होती है वो नहीं बनती है किसी भी टेंस की, चाहे प्रेजेंट हो, चाहे आपका पास्ट हो, चाहे आपका फ्यूचर हो, इसकी Passive वॉइस नहीं बनती है, ठीक है, फ्यूचर हो, इसकी Passive वॉइस नहीं बनती है। अब याद रखो कि एक और टेंस होता है जिसकी Passive वॉइस नहीं बनती है, वो है आपका Future continuous tense। कौन सा है? Future continuous tense। तो इन टेंसों की जो Passive वॉइस होती है वो नहीं बनती है, इसलिए याद रखना, ठीक है।
दूसरी कंडीशन, और किसकी Passive वॉइस नहीं बनती है, तो जितने भी इंट्रांजिटिव वर्ब होते हैं, इंट्रांजिटिव वर्ब का मतलब होता है कि जो आपकी अकर्मक क्रियाएं होती हैं, ठीक है, अकर्मक क्रियाएं, जैसे आप कहते हो कि, जैसे आप कहते हो जाना, जाना एक ऐसी क्रिया है, हंसना, जैसे ही लॉफ्स, शी लाफ्स, ठीक है, तो वह हंसती है, इसकी Passive वॉइस आप नहीं बना सकते। बट कंडीशनल है कि अगर इनके साथ कॉग्नेट ऑब्जेक्ट, यानी कॉग्नेट ऑब्जेक्ट, कॉग्नेट ऑब्जेक्ट अगर इसके साथ जुड़े हैं तो उनकी भी Passive वॉइस बनती है। जैसे अगर लिखा रहा है शी लॉफ्स एट मी, तो वो मेरे ऊपर हंसती है। देखो कॉग्नेट ऑब्जेक्ट, याद रखना कॉग्नेट ऑब्जेक्ट। एंड अगर इन अकर्मक क्रियाओं के साथ, जैसे मैंने बताया ना लाफ को आप ले लो, लाफ को आप ले लो, तो इसके साथ अगर कोई प्रीपोजिशन यूज होता है, जैसे एक प्रीपोजिशन मैंने आपको बताया कि एट, मैंने बोला कि शी लॉफ्स एट मी, मतलब क्या होगा कि वह मेरे ऊपर हंसती है, तो एट एक प्रीपोजिशन आया। तो याद रखना कि जब भी अकर्मक क्रियाओं के साथ कोई भी प्रीपोजिशन टू, एट इस तरह से आता है तो हम उसके साथ क्या लगाते हैं, उसकी Passive वॉइस बनती है। याद रखना ऐसी कंडीशन में जो होगी Passive वॉइस वो क्या होगी, बिल्कुल से बिल्कुल बनेगी। लेकिन जो Passive वॉइस केवल अकर्मक क्रियाएं, जैसे अगर सेंटेंस सिर्फ इतना लिखा हो शी लॉफ्स, ठीक है, तो आप इसका Passive वॉइस नहीं बना सकते हो, क्योंकि Passive वॉइस बनाने का मतलब ये होता है कि आपके एक्टिव वॉइस के सेंटेंस में, एक्टिव वॉइस के सेंटेंस में आपका पूरा का पूरा क्या होना चाहिए, ऑब्जेक्ट मैंडेटरी है। तो यहां पे एक्टिव वॉइस के सेंटेंस में आपको ऑब्जेक्ट नहीं मिल रहा है। तो I hope आपको क्लियर हुआ होगा कि क्यों यहां पे नहीं बनता है। अब बात आती है कि इन टेंसेस का क्यों नहीं बनता है, बिकॉज देखो जब परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का हम बनाते इसलिए नहीं है क्योंकि इसमें हमारे टेंस में बीन का यूज होता है। अगर आप पढ़े होगे टेंस को तो किसी भी परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में बीन का यूज होता है। चूंकि बीन का यूज Passive वॉइस में किसी भी टेंस के परफेक्ट में ही हो जाता है, तो उसके बाद की कोई हमें हेल्पिंग वर्ब या कह सकते हो एक्स्ट्रा मैंडेटरी या मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब नहीं मिलती है। तो इस कंडीशन के लिए हम Passive वॉइस जो है वो इन टेंसेस का नहीं बनाते हैं। तो याद रखना जब आपके इंट्रांजिटिव वर्ब की कोई भी Passive वॉइस नहीं बनेगी, मतलब अगर ऑब्जेक्ट नहीं है एक्टिव सेंटेंस में तो Passive वॉइस नहीं बनेगा, आपके इस चारों टेंस की Passive वॉइस नहीं बनेगी। इसका मतलब इनमें से कोई भी चीजें अगर दे के पूछ ले कि इनमें से निम्नलिखित में से किसकी Passive वॉइस नहीं बनती है, तो ये चीजें हैं। हाँ, आज के बाद जो सेशन होगा दोस्तों वो सारे के सारे सेशन में हम लोग तो ये सीखेंगे ही कि किसकी Passive वॉइस बनानी है और कैसे बनानी है, ठीक है। और हाँ, अगर आप लोग चाहते हो कि आपको उस इस Passive वॉइस का पूरा पीडीएफ मिले तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पीडीएफ की लिंक मिलेगी, जिसमें आपको पेड पीडीएफ है जो आप डाउनलोड कर सकते हो। मात्र केवल और केवल जो वहाँ पे लिंक मिलेगी उस पे जाके क्लिक करके आप वहाँ पे जाके डाउनलोड कर सकते हो। एंड पीडीएफ में आपको पूरी एक्सरसाइज कराई गई है, रूल्स लिखवाए गए हैं एक एक चीज़ों का, और उसके साथ ही साथ क्या चेंजेस होते हैं सब कुछ डिफाइन किया गया है। कुछ हु टाइप के सेंटेंस आते हैं उनको भी डिफाइन किया गया है, जैसे हु, Tells us, who tells you, तो इस तरह के सेंटेंसेस को भी Passive वॉइस में कैसे चेंज करना है इसको भी डिफाइन किया गया। तो ये था हमारा इंट्रोडक्शन वीडियो। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें। Thank you, thank you so much.